जीत राग दिन्या, नमो सारी जाते करें, करें थान्ता निमा, करिमंकर करियो मा, रंद करने को का, जाते मिले समाज सब, आवे इस तर्दावाद। चलो, पढ़ होई मार्ग नहीं पाते, तडब तडब कर वहाँ ही दुख को सहते हैं, ऐसे जीवों का भला होने की कारण बुद्ध, तिर्थंकर केवली वगवान रुपी सुरी का उदे हुआ, उनकी दीव्य दनी रुपी, किर्णो दारा वहाँ से मुक्त होने का मार्ग प्रकासित किया, जिस प्रकार सुरी को ऐसी इच्छा नहीं है कि मैं मार्ग प्रकासित करूं, परंतु सहजी उसकी केंड़े भेलती है, उनके द्वारा मार्ग का प्रकासन होता है, उसी प्रकार केवली वित्राग है, इसलिए उनके ऐसी इच्छा नहीं है कि हम मुक्स मार्ग प्रगट करें, पर पुनश्य गंदर देवों को यह विचार आया कि जब केवली सुरी का अस्तपना होगा तब जीव मोक्समार्क को कैसे प्राप्त करेगा और मोक्समार्क प्राप्त किये विना जीव दुख सहेंगे एसी करूणा बुद्धी से अंग प्रगिर्ण का दी दिरूप गरन्ट वे ही हुए महान दिपक उनका उद्योत किया हुनश्य जिस प्रकार दिपक से दिपक जलने से दिपको की परंपरा प्रवत्ती है उसी प्रकार किने आचार यादिको ने उन गरंतों से अन्य गरंत बनाए और फिर उन परसिक किने अन्य गरंत बनाए इस प्रकार गरंत होने से गरंतों की परंपरा प्रवर्तित है मैं भी पूर्ण गरंतों से यह गरंत मनाता हूँ पुर्णश्य जिस प्रकार सुरी तता सर्व दिपक है वे मार्ग को एक रूभी प्रकासित करते हैं उसी प्रकार दीर्व दनी तता सर्व ग्रंथ है वे मोक्ष मार्ग को एक रूभी प्रकासित करते हैं तो यह भी ग्रंत मोक्ष मार्ग को प्रकासित करता है तथा जिस प्रकार प्रकासित करने पर भी जो नेतर रहीत अथार्ट नेतर विकार सहीत फुरू से उनको मार्ग नहीं सुचता तो दिपक के तो मार्ग प्रकासित पने का अभाव हुआ नहीं है उसी प्रकार प्रकार करन ऐसा नाम सार्तक जानना जब भी कोई आजमी नया गरंत लिखता तो सबसे पहला प्रसन आपको मिलेगा जब प्रकासन करने वाले इस अर्थ के प्रकासन पहले ही बहुत गरंत हैं तो तुम क्यों लिखते हो तो उसका एक कोमन उत्तर है कि आतर भी बहुत बड़े हैं या बहुत गंबीर हैं और उनमें सामाने लोगों का प्रवेश नहीं होता है तो सामाने लोगों के प्रवेश के लिए हम ये ग्रंथ लिखते हैं प्रसन भी सेट है और उसका उत्तर भी सेट है और ऐसा नहीं कि कोई उत्तर के लिए उत्तर बाश्ट के इस्तितिय है क्योंकि परिस्तिय निरंतर बगलती रहती है जब समय सार था तो हजार सालबा समलो आत्मी ख्याती की जरूवत खड़ी हो गई फिर आत्मी ख्याती से आगे बढ़े तो फिर जेचेंजी छावडा खड़े हो गई फिर आगे आए तो समलो प्रवतसंदत ना करुप लब्द हो गई फिर आए तो अनुशीलन आ गया अब कोई जरूवत खड़ी के इसके बाद कोई जरूवत खड़े हो गई क्या नहीं है अब इसके बाद कोई जरूवत नहीं पड़ेगी भविस्थ में इसके लिए फिर जरूवत पड़ेगी तो फिर कोई बिद्वान होंगे जो अनुशिलन का अनुशिलन करेंगे हाँ तो और उसमें लिखेंगे उसकी कोई कमी थोड़ी है कि निरंतर गुद्धी चिन होती जाती है लोगों का छे उक्षम बदलता जाता है इसे दरवे छेत्र काला भाव की मांग के अनुसार सदेव नवीन ग्रंत को लिखने की परंपरा रही है बनाए ऐसा नहीं है कोई ने एक आजमी ने लिख दिया तो इसकी ज़रूरत खत्म होगी यह सबसे अब दूसरा आजमी कुछ कर रही नहीं सकता क्यों अगर ऐसा करोगे तो ग्यान का मार का ही खत्म हो जाएगा उसकी मर्यादा के विर्ध नहीं हो बस ऐसी बात है क्योंकि जरूर थोड़ी के जो जो चीज दिविध्धनी में आगई वो सब शास्त्रों में आई गई दिविध्धनी में तो सब आया शास्त्रों में किती सी कम बाती आई आई और उसके बाद उसके उपर प्रसंद कितने लोगों के हो सकते हैं हो सकता है कि टोटमल जी नो जो चीज लिखी इस पे ऐसा प्रसंद पैदा हो कि उनने सोची नो कि ये लिखने से कोई आदमी को ऐसा प्रसंद भी हो सकता है तो उसके जवाँ में कुछ ना कुछ तो आएगा न तर्क इसलिए नवीन सास्नों के लिखने की संभावना सदेव बनी हुई है उससे इंकार करना हट वा जिता है ये बात मैं इस अंदर में कहना चाहता हूँ कि जब भी नए लेखक कोई आते हैं तो उनके उपर सबसे पहला आक्षे वोता है कि तो मैं अपने बड़पन के लिए तुम्हें ग्रंथ लिख रहे हो हर बार ऐसी ही बात नहीं होती जो कोई आदमी कुछ काम करेगा तो बड़पन तो हो गई उसका को निश्यत कर सकता है लेकर बड़पन के लिए काम किया जाता है तो बात सर्वता नहीं है जो लोग काम करते हैं वे वात इस बात को समझते है और जिनको कमेंट्स ही करने है उनका काम ही है कमेंट्स करना तो उनके कमेंट्सों से घबडाने की भी जरूत नहीं है परिशान होने की ज़रूरत नहीं है इसलिए नरंतर हमें अपने दिमाग को सक्री और चिंतन सील रखना ही चाहिए बोलो क्यों क्यों क्या दिक्कत है ग्रंत के कोई चीज रचना ग्रंती की कोटी में आए इसके लिए पूनता पूनता आधार है कि उसका विशे आधार है बोलो आधार तो विशे है पूनता पूनता तो अलग सब्जेक्ट है कोई चीज पूरी नहीं विशेलो उसको उसमें नहीं रखना चीज़िए कौन सी बात आई यह प्रसन ही ठीक नहीं है बोलो कोई प्रस्ण हो तुम्हें इसके अलावा तो पूछो नहीं मानिया कोई प्रती प्रस्ण हो तो क्योंकि मुझे यह समझी में नहीं आए कि पूंता पूंता ग्याधार से आप कोई चीज को गरंत नहीं क्यों कहोगे उससे उसकी quality में का कमी आगी, मैं कहता हूँ 50% लिखा गया, 30% लिखा गया, तो जो नहीं लिखा गया वो तो आया ही नहीं पर जो आ गया, उसकी quality में का कमी है ये कोई मिठाई थोड़ी के रजग अला बना रहे थे, और बनते बनते बगड़ गया, अथो अधूरा बना इसलिए उसको मिठाई नहीं कहा जाएगा ठीक है, तो जितना आया वो परिपून है, वो तो शांस्त्र है ही, जो नहीं आया, वो आता तो बहुत भागी की बात थी, नहीं आया तो कोई बात नहीं है, हमारे पाप कोई है, समझ लो यह बहुत बिवाद का विश्य है हर उस बात को ग्रंद कहा जा सकता है जिसमें जिन्वानी की बात हो अब जिन्वानी की बात कौन सी हो, कौन सी नहीं है यह हर वेक्टि को अपने बुद्धी विवेक से पूर्वा पर परंपरा को मिलाकर निर्णे करना चाहिए ठीक है यह यह वाब वास्त होगे क्यों, आप उसी बात को पुस्तक कहोगे उसी बात को हम जिन्वानी कहेंगे मैं कहता हूँ, आप कुछ भी कहो यह पुस्तक है के जिन्वानी मैं सिदा उधारों खडातीय है आपके साबने इसलिए आप उसमें मद्वेद है यह प्रांत का ग्रणत क्यों नहीं हो सकता प्रांत में का होता है कथभा कहानी के माद्हहर को तत्थ की बात कही जाती है और उसमें भी का जाती है क्थभा कहानी के Warning जिन्वानी मानने में क्या तकलीफ है पता समस्या कहा खड़ी हो जाती है हम जिन्वानी का आर्थ से ये समस्या का पूझ यह है और फिर हमें वो ब्यक्ति सामने दिखता है तो मैं रहा है इनकी बात है जिन्वानी कैसे हो गई क्योंकि जिन्वानी तो हम आचारियों की वानी को समझते हैं अरे यार आचार जैसे गंदोदक है तो गंदोदक अगर पवित्र है मैं अगर सब्द का यूज कर रहा हूं कि अगर वो पवित्र है तो चाहे मंदिर के कटोरे में रखाओ फिर चाहते हो उस कटोरी को छोटी सी कटोरी में लेकर अपने घर में आ गए उससे क्या फरक पड़ गया मन्दिर में गए तो वो गंदो दग और घर में ले आए तो फिर गंदो दग नहीं वो किस पात्र में है किस के द्वारा आया है इससे उसकी पूजिता में क्या फरक पड़ गया ऐसी जिन्वानी का प्रिधिवादन किसी ने भी किया उसे जिन्वानी के पर क्या फरक पड़ा वो जिन्वानी है या नहीं है इसकी कसोटी यह है कि पूरवा चारेों की परंपरा के आधार से है के नहीं है वो शास्त्र की जो मूल आमना है उसके विरुद्ध है के नहीं है उसके आधार से नेड़ने कर सकते हो आग अगर शास्त्र की जो मूल आमना है उस आमना के विरुद्दे तो आप कह सकते को जिनवाणी नहीं है फिर चाहिए वो आचारी की लिखी क्यों ना हो और अगर पूर्वा पर आमना ऐसे बराबर है जो समयलोग पूरव आचारे उने कहा उसके में कहा समयसार उंसुलन का है मैंने आप कुछ भी कहो को तो यूही नाम लिया था पर ये क्या है समयसार उंसुलन का है खुंद-खुंद की बाणी कहीं जो विश्तार है बस शद्व समयलोग के लिखके हैं जो ग्रस्ते हैं जो आपकी नजर में रागी दोसी दिखाई देते हैं तो का कुंद कुना चार रागी दोसी नहीं थे फिर जेस्चन चाड़ा रागी दोसी नहीं थे पर सास्त्र स्रजन करते समय व्यत्ती के चित्त में रागद्विस नहीं है रागद्विस नहीं माने बीतरागी हो ऐसा नहीं वो शास्त्र में उन्हें आगम की बात कहने का अग्रे है अपने अभिप्राई के अनुसार कोई बात को मिलाने का अग्रे नहीं है अपने मत को ने चलाने के लिए कोई नई बात को परिवतन करने का अग्रे नहीं है तो जिन्वानी है अगर ऐसा है तो फिर वो जन्वानी फिर जिन्वानी नहीं है क्या मैंने इसलिए आपसे ये बात कही है कि हर वो चीज जो जिन्वानी की आगम की परंपरा से मिलती वो जिन्वानी है अब कौन सी आगम की परंपरा से मिलती है और कौन सी आगम की परंपरा से नहीं मिलती है ये हर विक्ति को अपना निर्णे कर लेना चाहिए क्यों इसमें तो फिर अनन्त विस्तार है ठीक है उसमें बहुत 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 की संभावना है तो अपन उस रस्ते नहीं जाना चाहते हैं चलो समादान जिस प्रकार बड़े दिपकों का तो उद्यद बहुत तेला दिक के सादन से रहता है जिनके बहुत तेला दिक की सकती नहीं है उनको छोटा गरंद बना दे तो वे उसका समादान रख कर उसके प्रकास से अपना कारी करे इसलिए ये छोड़ा सुगम गरंत बनाते हैं ठीक है वो ही प्रस्ण और वो ही सेड जवाब है ना कि जो हर गरंत कारने शुरू आत्मे प्रस्ण लिखा कि ये नया क्यों मनाया वो हर गरंत कारने उसका समाधन दिया ये पुराने गरंत जो थे या तो बहुत बड़े थे बहुत कठिन थे तो लोगों को सुलफता से अभ्यास करने के लिए बनाया है चलो पुनष्य यहां जो मैं ये गरंत बनाता हूँ जो कसायों से अपना मान बढ़ाने के लिए अथवा लोब साधन के लिए अत्वा यस्प्राप्त करने के लिए अत्वा अपनी पद्दती रखने के लिए नहीं बनाता हूँ इतने सारे उन्होंने उसके जवाब दे दिए जिनको व्याकरण नय दीक नय प्रमाणा दीक तथा विसेज अर्थों का ग्यान नहीं है उनकी इस कारण बड़े ग्रंतों का अप्यास तो बन नहीं सकता तथा किनी छोटे ग्रंतों का अप्यास बने तो भी यथार्थ अर्थ भासित नहीं होता इस प्रकार इस समय में मंद ग्यानवान जी बहुत दिखाई देते हैं उनका वला होने के हैतू दर्म पुद्धी से यह भासा मैं गरंत बनाता हूँ पुनश जिस प्रकार बड़े दरिद्री को अवलोकन मात्र चिंता मने की प्राप्ति हो और वह अवलोकन न करे तता जैसे कोड़ी को अमरत पान कराए और वह न करे उसी प्रकार संसार प्रीडित जीवों को सुगम मोक्ष मार के उवदेश का निमित बने और वह अभ्यास न करे तो उसके अभागी की महिमा हमसे तो नहीं हो सकती उसकी होनार ही का विचार करने पर अपने को समता आती है इसको मैं कहता हूँ ठंडे पानी में डोबो करके बड़िया डंडा मारा है अच्छी भासा में आपको कड़क जवाब दिया है कि माने वे लोग कितने ढीट हैं कि जो दुख से पीड़ित हैं और उनको दुख दूर करने का उपाया बनाने के लिए बैज जी घर में आये हैं पुडिया बना को उन्हें दवाई दे गए हैं तो अभी बे गले की नीचे गटकना नहीं चाहते कि बड़े दरिद्री को अभलोकन मात्र चिंतामणी की प्राप्ती हो बड़े दरिद्री का भी बेशेशन बढ़ा कि छोटा मूटा नहीं बढ़ा दरिद्री कि जिसको देखे अच्छे अच्छे को करोना आ जाए ऐसा दरिद्री और उसको चिंतामणी मिले और भी तो मैं भीग मागने वेश्ट तूम फुर्चत नहीं है है मुरक्ता के नहीं उसका इजवाब कितना मुरक्ता भरा है कि अब चाराने बहुत सेड़ी देने वाले हैं मैं चिंता मनी को देखूंगा तो बहुत सेड़ी निकल जाएंगे है चारान हमारा नुक्सान हो जाएगा ऐसा ही और कोड़ी को अमरत पान कराए और वो नहीं करे कैभी तो मुँ में सपाड़ी है है अमरत पान कराए और नहीं करे तो कैसी मुरक्ता का भ्यापार है उसी प्रकार ये तो था उधारन माने ये उधारण अपन को जैसा हासे का इस्थान लगता है जैसा ही लगता है कि वो आदमी कैसा पागल होगा ऐसे ही छोटे मोटे पागल अपन सब हैं कि संसार पीड़त जीव को सुगम मोक्षमार के उपदेश का निमित्व बने कि चार गती में भ्रमता आ रहा था कि अब की बार मनुस्यकती मिलेगी तो अपने हित का उपाई जरूर करूँगा नरक में पड़ा पड़ा ये जी नरंतर विचार करता है त्रेंच में आके भी विचार करता है माने जब पृत्वुल परिस्तिती में होता है तो वह विचार करता है कि अब की बार में ऐसा काम करूँगा जिससे मैं ऐसी परिस्ति में नहीं परसूँ लेकिन जैसे ही संगी पन्चेंद्री पना मिला मनुस्यकती मिली थोड़ी भोगों की अन्पूलता मिली तो पुनह उसे में ब्यस्तों हो गया तो ये वह अपना प्रियोजन भूल गया ऐसे ही कि संगी रिदि जीव को सुगम मुक्षमार के उपजेश का निमित्व बने मुक्षमार के लिए सुगम विशेशन गया कि बोलो इस सरल मुक्षमार का बताएं कि का करना है कि कुछ नहीं करना है करना बंद करना है शुकम मुक्षमार का अब्देश मिक्का निमित बने और अभ्यास नहीं करे वो ही वो है न संसार ब्रक्ष का दर्शन सबको ख्याल में हैं के नहीं है कोई बिच्चा है जिसको संसार ब्रक्ष का मतलब समझ में नहीं आया हो नहीं आया स्रेनिक बता क्या बैठो बैठो और ऐसे कोई है जिसको समझ में नहीं आया तुम्हें आया समझ में संसार ब्रक्ष फड़े हो उसमें जो दो चुहें हैं बेकाय के प्रतीक है बैठो और कोई है ऐसा सभागेवान हाँ तुम हाँ यस क्या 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 बुला इसमें इसनी बुला कि मैंने पताया जब इत्धा नहीं इनके अभागे की वहिवा हमसे तो नहीं हो सकती कितना अच्छा जवाब दिया मैने कब बताया यह तुमने कहा समझहें मैने कोर्स बात पूँछी तुमने यही पता नहीं कि मैंने पूछा का है इतनी सामानियान नहीं आ रहा है भले आदमी को कि मैं क्या पूछ रहूं तरसम मालूम है क्या पूछा मैंने ठीक क्या पूछा नहीं हसो मत बोलो इसलिए मैं कहता हूँ मैं तो ऐसे निकल जाता है तो मेरे को दिमाद में आगी कि वह एक दो से पूछू तो कोई चीज न समझ में आये न तो उस अज्ञान को छुपाऊ मत वो अज्ञान इस्था ही हो जाएगा प्रसंग बस सही लेकिन ख्याल में आये तो उसको जाने की कोशिश किया करो संसार व्रक्ष मंदरों में चित्र बना रहता है संसार व्रक्ष दरसन के नाम से ठीक है उस चित्र में क्या होता है एक पेड होता है जिसमें एक मदू मख़्ी का छत्ता होता है और ऊस छत्ते से सहीज की एक एक गूम टपक रही होती है देखा है ना मैं उसके वारे में पूछ रहा हूँ उसका बढ़नन मालूत हे तुम्हें उसको kindly explain कर सकते हो माने उस चित्र का जो प्रतीक हैं उनको एक्स्प्लेन कर सकते हैं वर्षा तुमने देखा हैं तुम बता सकती हो अरि यार मैं उपादे कहने से बच्चों से थोड़ी पूछ रहो यार इतो सामाने भी शें नहीं कर सकते हैं बैठो बोलो दूम चुए क्या बता दे चलो कोई बात नहीं पूरा बर्णन कौन कर सकता है कर सकते हो चलो कोई बात नहीं अभी अपन कख्षा का समय बैस नहीं करते हैं आपको मैं यह होंबर कर देता हूं सामाने कि संसार ब्रक्ष का जो बर्णन है एक वारा पढ़ना कल अगर हमारी इक्षा होगी तो हम किसी से पूछने की कोशिश करेंगे कल कोई मेरे से यह नहीं कहना है कि इसका मतलब हमें नहीं पता है क्या नहीं हम इसका खटो लिए ठीक है हाँ तो कली मत किया नहीं कि बईसा में नहीं पढ़ा नहीं और नहीं मिले तो मेरे से मांग ले नहीं मेरे पास वाट्शेप पढ़ाए क्या बढ़न के साइट डाला था कि चित्रा के ला डाला था और बढ़न भी डला है तो हो कि अफिर आप अपनी क्लास को आपस में फर्वर्ड कर लेना नहीं नहीं कोई बात नहीं आपस में कर लेना हाँ तो हम लोग से जाता विद्वान तो आप ही लोग हो बस जानते नहीं हो चलो कहा है कि साहिं ना इस सुकम मुख्षमार्ग से बात ख्याल में आई थी मैं कि सुकम मुख्षमार्ग को उप्दिस करने में तो बने और अभ्यास ना करे माने मुक्षमार किसे जाता सुकम क्या होए और उसका अभ्यास नहीं करे तो उसके अभागी की महिमा तोड़रमजी के था उसके अभागी के लिए मैं कितने गरंथे लिए लिए दूँ है ना ए चलो कहाए कि ए पंक्ति बहुत बढ़िया है होनहार ही का विचार करने पर अपने को समता आती है जैसे होता ना कि मैं आपको बार बार पढ़ाने की कोशिश करूँ और फिर भी आप दुस्ट बुद्धी होकर धीट बुद्धी होकर पढ़ने की कोशिश ही नहीं करें ज्यान की पृती जरावी उत्साहा ना दिखाए तो फिर का करें कि होनहार ही का विचार करके अपने को समता आती है सजी बात है हम का करें हम तो आपको ज़्यादे ज़्यादा प्रेड़ नहीं तो कर सकते हैं चैई तो सकते हैं उसके बाब मैं या तो कठोर शब्दों का प्रयोग करूँ या मज़ूर शब्दों का प्रयोग करूँ इसके लाबा तो मेरे बस क्या हो पाए ना आपको कठोर शब्दों की परवाय हो ना आपको मज़ूर शब्दों की परवाय हो तो फिर हम का करें कि होनहार ही का विचार करके समता है कि जिसका अरंत संसार अभी वाकी है उनको ये बात अभी कैसे ख्याल में आईगी वो आ जाएगी तो फिर अरंत संसार वाकी कैसे रहेगा वास्तों में बात भी ऐसी है कि जिसको अपने कल्यान का मार्ग निकट आ गया है उसके भागे में ये बात ख्याल में आए ऐसा निमित बनता है ये ऐसी बात नहीं है कि हर आदमी सोचे कि उसको ऐसा आउसर मिलिया ये संभाव नहीं है इसलिए मैंने आपसे कई भी थी कि आप लोग संसार के बहुत गिनेचुने भागे साली लोगों में से हो अब उसमें से भी जो भागे साली यहां आगे अब बड़े भागे हैं जो इस समुन्दर में रहकर के भी या ऐसकाव मीठे पानी की जील में रहकर के भी प्यासे रह जाते हैं मैंने सेकेंडियर में आ गए फाइनल में आ गए इसके बाद जो जेंडरम की जो कुछ बेसिक बहुत बेसिक मैंने कुछ पाट साला के बाद चौसी भी कोई वाद प्रसन पूंचे तो भी वो साय उसको मना नहीं करे तो अभी उनके प्रती आपका उसाहाईने जगे आप उसको अतिन्त हलके स्तर पे ले जाओ और चिंतन का भी विशय ना वनाओ तो प्राभागी की का महिमा की जाए ऐसे ही है कि होनहार ही का विचार करने पर अपने को समता आती है कि जिनकी भवितब होगी उनको इस समझ में आईगी जिनकी भवितब नहीं होगी आप कुछ भी कर देना नहीं समझ में आईगी चलो भी जाए कि एपद बहुत बढ़ी हाई साहीने गुरु जोगे जैन सुणंती हदम वयणाई ते दिठ दुठ चिता असुडा भवय विहुणा स्वादीन उपदेश दाता गुरु का यूग मिलने पर भी जो जीव दर्म उचनों को नहीं सुनते वे तिठ है और उनका दुष्ट चिता है अथवा जिस संसार भवय से तिठंकर रादी डरे उस संसार भवय से रही थे वे बड़े सुभट है यह कितनी बढ़ी हा उपमा है माने इसको आप जितना भी रस ले लेके चर्चा करो ना आपको उतना आनन्दा है कि जिस संसार भवय से तिठंकर जड़ डरे और उस संसार भवय से रहे थे वे बड़े सुभट है पताव तिठंकर उनको क्या तकलीप थी जो संसार भिषय सुक हो तो उन्हें क्या तकलीप थी चकवर्ती थे, तीठंकर थे, काम दे हो थे तो भी नंग धढ़ंग हो करके चले गए सब छोड़के चल दिये तो कोई तकलीफ होगी जब भी तो चल दिये कि विश्वमे की त्रप्ती में विश्यों की उपलब्धी में अगर आनंद होता तो भी क्यों आनंद छोड़कर के जाते तो जिस भय से तीठंकर डड़े, मनि जिस संसार में सुख नहीं है ऐसा छोड़कर के भाग लिए और तुम अत्यनत सुख से टांग पसार करके सुखते हो स्री गुरु तमें समझाते है स्री गुरु तुम्हें हाथ पकड़के बारवार उपदेश देते हैं कि भाईया संसार से बाहर आओ संसार में सुख नहीं है कितने कितने प्रकार से तुम्हें जगाने के कोसिस करते हो तो थोड़ी जरुआ पर एक भून दोरा जान दो तो जिससे तीथंकर डरे और तुम नहीं डरते तो कितने बड़े सुखथ हो मने यह उपमो अलंकार किया कर एक एंगिल से बात करो तो कितना बढ़ी उसका उदार अंडरस्टान्थ है कि जिससे तीथंकर डरे और उससे तुम नहीं डरते बढ़े सुबठे हैं कि उनकी हिम्मत की दाद दिये विना हम से रहा जाता नहीं हम तो इत्ते हिम्मत वाले नहीं है हम तो बहुत डर पूँखे भी हमें संसार से बहुत डर लगता है चलो पुनेश्य प्रवचन सार में भी मुक्ष मार्क अधिगार किया है वहाँ प्रतम आगम ज्यान ही उपादे कहा है एक प्रोचन सार की या एक अशी 182 ग गाथा था है इस की इस वात के लिए किती है इलाए की स्वाध्याइख ही करना चाहिए आभा सवाध्याυकराई औहीं करना चाहिए से सहीं बाव होता है और उस आगम से आत्म ज्यान की भी प्राप्ति होती है तब सहजी मुक्स की प्राप्ति होती है पुर्णश्य धर्म की अनेक अंग है उनमें एक ध्यान बिना उसे से उच्छा और धर्म का अंग नहीं है इसलिए जिस तीस प्रकार आगम अभ्यास करना य इहान ना हो तो करमों को काटने के लिए सबसे बढ़ी आ रस्ता क्या है कि तत्त का अभियास करो नउमे ध्याख ये 7 मिद्य है नोमे ध्याख में वो है ना पुर्षाट से मुख्षपराप्ति का प्रटरण नउमे ध्याख में वहाँ भी इस वात को काफी गहराई के साथ विस्तार दिया गया है कि यह मुख्ष करने के लिए करें क्या कि जब काल अब्दी आई यह जब ही होगा कि नहीं काल अब्दी से नहीं होगा पुर्षाट से होगा तो पुर्षाट के लिए क्या करना के मुक्ष प्राप्ति के लिए मैं का करूँ के कौन से कर्मों को उठा जो फेगूँ भुनश्य इस ग्रंद का तो वाचना सुनना विचारना बहुत सुगम है कोई व्याकरणा दिक्का भी साथ नहीं चाहिए इसलिए अवसे इसके अभ्यास में प्रवर्तो तुम्हारा कल्यान होगा संसार ब्रक्ष के नाम से प्रसिद्या मंदूर में जो चित्र लगे है ना वो संसार ब्रक्ष दर्सन के नाम से यह है उसको कहते भी संसार ब्रक्ष ही है ठीक है ना बात यह कई है क्या नाम तुम्हारा नमन वो घर का चिंटू तो चिंटू नमन यह कई है चला पीट बन वान ने स्टार्टिंग घोड़े को कहीं ले जाना हो तो उसकी पीट बानते है क्या होते है उसकी जो काथी होती ला हाथी को पर भी उसकी काथी बानते है घोड़े को ले जाने के लिए उसकी जीन कसते है पीट बंद प्रभूपन मोक्ष मार के लिए निकल रहा है उसकी तैयारी दूसरा दिकार संसार वस्ता का सरूप प्रष्ट क्रमांग 21 दोहा पढ़ेंगे सभी एक साथ मिठ्याबाब अवाबते जो प्रकटे निजिभाब सोजेवन ते रहो सदा ये घीमो अब इस सास्त्र में मुक्ष मार का प्रकास करते हैं वहाँ बंदन से छोटने का नाम मुक्ष है इस आत्मा को कर्म का बंदन है और उस बंदन से आत्मा दुखी हो रहा है तथा इसके दुख दूर करने ही का निरंतर उपाई भी रहता है परंतु सच्चा उपाई प्राप्त किये बिना दुख दूर नहीं होता और दुख सहा भी नहीं जाता इसलिए यह जीव व्याकुल हो रहा है ठीक है, दुख तो है दुख दूर करने की कोशिश करता है तो कि असली उपाय मिलता नहीं इसलिए दुख दूर होता नहीं सहा जाता नहीं तुका करें चिलाता है अब जिसे मालों कोई रस्ती से बांदे और सौटे लगाए तुका करेगा भागतो सकता नहीं है तो पिटता रहे तो चिलाता रहता है और क्या उपाय है कोई उपाय है? नहीं है कि पिटता रहेगा फिर एक दंदा देगा हाई राम फिर एक दंदा देगा फिर हाई राम ऐसे ही कि संसार में यह निरंतर विश्यों की त्रशना से भोगों के उससे आकुले थे व्याकुले थे उससे दूर होने का उपाय समझ में नहीं आता है जो उपाय करता है उसे जूटे हैं तो का करता है कि व्याकुलता होता है व्याकुलता का लक्षन का है व्याकुलता का लक्षन का है मैं आप कैसे कहो कि यह ब्याकुल है कि नहीं है बस सीरी सी बात है को नरंतर प्रेतन सील है ना नरंतर जंचलता उसके चित में है तो इससे ख्याल में आता है कि यह ब्याकुल है अब यह ऐसा बैठा था फिर ऐसा बैठा था फिर ऐसा हो गया काई के लिए तो यह व्याकुलता है जट में ऐसे ही एक ये को ग्राण करता है उसको छोड़ता है दूसरे ये को ग्राण करता है उसको छोड़ता है एक भोग को ग्राण करता है उसको छोड़ता है दूसरे भोग को ग्राण करता है उसको छोड़ता है एक पिक्चर भी वाट्ट्टेप बहुत दिन से चल रही थी कौन सी थी भूल गया बिल्कुल इसी सब्जेक्ट को लेकर के है है जस्ट भूल गया भी दिमाग से उतर गई है यह दिपी वो है श्वेतामरमत के अनुसार हाँ एक चीज मिलेगी वंडर्फूल है ना तो उसमें भी होई कि रस्गुल ले खाली है अब पहला खाया कितना मुझा है फिर दूसरा खाया कितना मुझा है फिर अब तो पेट दुखने लग गया अब बंद कर दो कंसर्प्ट क्या है कि कोई चीज को कितनी मज़ेदार हो सकती है कि उसको पारें के लिए तडप कितनी मज़ेदार है माने जितनी गहरी तडपन है उसकी प्राप्ती उतनी आकरशक होगी और तडपन नहीं हो तो तो उसकी प्राप्ती आकरशक नहीं होगी तुम्हाने संसार के सुक्ष का सरूपई ये है कि अगर तुम्हें संसार का सुक्ष चाहिए तो पहले उसके लिए दुखी हो लो दुखी होगे तो भूख लगेगी तो खाने का अनन्द आएगा और भूख नहीं होगी तो 56 प्रकार के बिंजन रखे रहेंगे खाने का अनन्द नहीं आएगा ये प्रिंसिपल है संसार के सुक्ष तो ऐसी कि ये जीब ब्याकुल होता सहा जाता नहीं है रस्ता मिलता नहीं है तो का करे कि पराधीन दुख सहता है और क्या हो पाए चलो इस प्रकार जीब को समझ से दुख का मूल कारण कर्म बंदन है उसके अभावर कर्म बंद को टोटो मजी ने ख़ड़ा क्यों किया क्योंकि कोई ने कोई चीज़ को खड़ा करना पढ़ेगा ना कारण के लिए तो उनने निकटम जो निमित है निकटम निमित कर्म का उदय है इसलिए सबसे वे लोगने कर्म के बंदन को खड़ा किया है आगे जाकर कि वो उसकी बात भी करेंगे लेकन प्रधान कारण, मूल कारण, निमित कारण जो सबसे निकटम है कर्म का बंदन है और प्रसुद कथन भी यही है इसलिए उनों ने यहां से चर्षा प्रारंब की है अभी वेद का उधारन है यह जो लगाता कंटीनू हरत ध्या में आपको देखने मिलेगा वहाँ जैसे वेद है सो रोग सहित मनुस्त को प्रतम तो रोग का निदान बतलाता है कि इस प्रकार यह रोग हुआ है तता उस रोग के निमित्ते से उसके जो जो अवस्ता होती हो वे बतलाता है उससे उसको निश्य होता है कि मुझे ऐसा ही रोग है फिर उस रोग को दूर करने का उपाई अनेक प्रकार से बतलाता है और उस उपाई की उसे प्रतीती कराता है इतना तो वैत का बतलाना है तता यदि वह रोगी उसका साधन करे तो रोग से मुक्त होकर अपने सुवाव रूप परवड़ते यह रोगी का करतब है तो आप उसका जवाब बरावर देते जाते हो तो आपको क्या भरोसा होता है आदमी तो समद्दार है होता है कि नहीं कि भीये तेरे को यह तकलीफ हो गई है निर्ने हो गया अब मैं जो दवाई देता हूँ इसको खाना और यह चीजें नहीं खाना तो तू ठीक हो जाएगा यहां तक तो डॉक्टर्ट की डूटी थी अब उसके बाद कि वो नहीं करे और फिर बाद में जायके साथ हमें सो कुछ फायदा नहीं हुआ तो तूने दवाई खाई थी कभी-कभी खा लेता था कभी-कभी नहीं खाता था और मैंने जो नहीं करने के लिए मना किया था वो किया था के नहीं किया था कि वो तो खुब किया था तो कैसे ठीक होएगा जो तुमें बीमारी है उस बीमारी के लिए हमने जो इलाज बताया है वो इलाज नहीं करेगा तो सुखी कैसे होएगा कि तुम्हें संसार का दुख है कि है तो संसार से दुख से छूटने का उपाय मैं जो बताता हूँ वो कर तो वो उपाय तो करता नहीं है और फिर अगले दिन आ जाता है कि भगवान बहुत दुखी हूँ क्या जन्मरत्य बिनासना है जलम नरुपामती मैं कई बारे बात किया चुका हूँ जब भी प्रहोचन में ऐसा मौकल तब भी मैं कहता हूँ कि अपन सब बोलते हैं कि मुख्ष फर प्राकता है फलम नरुपामती स्वाहा अमालो भगवान महाविर को पिगल जाए ओपे केंगा चल यार मुख्ष चलते हैं हम तुम ले चलते हैं कितने लोग मुख्ष जाएंगे मैं दिल से कितने लोग इस बात की चाहना रखते हैं कोई नहीं है सब ऐसा मूझ खाल डेंगे अरे हमने तो सोची नहीं थी कि तुम आजा होगे लोगों का first reaction का आएगा first reaction ही आएगा कि चल यार मेरी प्रातना सुन ली कही कि first reaction ही आगा जो का होगा नहीं तो फिर इसका मतलब का है कि सब धेकी दिखाई बाते हैं सब गतानुगत की लोके है कोई को इसकी बात नहीं है ये तो मैं वो कहना नहीं चाहता हूँ कि time pass मुफली जैसा सब यूज करना चाहते हैं क्यों कि उससे पुढ़ने का बंद होता पुढ़ने के बंद से लोके सुकी प्राप्ती होती है असली मुख्ष सुकी बात कौन करता है ठीक है तो मैं तुम्हें संसार बैद का करता है कि बैद के बास गया तो पहले वो आपको उसके कारण बताएगा उसके लक्षन बताएगा ने-ने कराता तक भी ये तुम्हें ये हुआ है फिर वो उसका अप्चार बताता वो करेगा तो पर तुम सुकी हो गे न ऐसी समोशन में गए कि भगवान बहुत दुखी हूँ बहुत दुखी हूँ कि तुम चुपर हमें सन मालूम है कि तुम इस कारण दुखी हो ये कारण को छोड़ दे तो सुकी हो जाएगा है है ये तो नहीं हो सकता तो फिर कैसा सुकी होएगा अच्छा हजारों लोग उसके सामने इस वाद के सार्टिफिकेट लिए खड़े हैं कि हमने इसको अपनाए हो हम सुखी हो गई तो भी उसे भरूसा नहीं आता तो यह अग्यान का महात में नहीं है तो क्या है चलो उसी प्रकार यहां कर्मबंदन युक्त जीब को परतम तो कर्मबंदन का निदान बतलाते हैं कि ऐसे यह कर्मबंदन हुआ है तता उस कर्मबंदन के निमित्ते से इसके जो जो अवस्ता होती है वह बतलाते है उससे जीब को निश्रे होता है कि मुझे ऐसा ही कर्मबंदन है तता उस कर्मबंदन के दूर होने का उपाय अनेक परकार से बतलाते हैं और उस उपाय की इसे प्रतीती कराते हैं इतना तो सास्र का उप्देश है यदि यह जीब उसका साधन करे तो कर्मवंदन से मुक्त होकर अपने सुवाव रूप परवड़ते यह जीब का कर्तब है कर्मवंदन का निदान कल बढ़े चकते थे ना लेकर प्रसिद कथन यही है और उने कथन किसके साथ करना है किनको सिखानी यह बाद विद्वारों की विश्वंदन कथन करनी रहे थे जो इसको दुख्का कारण मानते हो उनको कोई कहनी थी तो सबसे वहीं से बात सुरू करेंगे तो लोगों को जल्दी समझ में आईगी ना हाँ मूल कारण यही है क्यों निमित की अपिक्षा से मूल कारण यहीं नहीं है निमित की अपिक्षा से बात करो को तो कर्म का उदे नहीं है अज्ञान का है, अज्ञान भी तो कर्म के उद्धे का विशे है डॉल नमर एक आंकास ग्यारत तारीकों कहां था वाई तुमाई गर्दन टेडी हो गई डॉल नमर दो तीन, चार, पांच छे, साथ, आठ नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चुगदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नीस तुम थानेदार जैसे क्यों खड़ा गेता है मने यह देखता है कि मैं सही कर रहा हूं कि गड़बड कर रहा हूं तो अपने जी कह बेट जाए तो अभी भी एकी बार करना पड़ा हूं उन्नीस